Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी है आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और आज मैं आपको एक ऐसे Pest Resistant Plant के बारे में बताने वाली हूँ जिसको पढ़कर आपको मजा आ जाएगा, ठीक है। पर उससे पहले अगर आप NEET या आईआईटी क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप हमारी वेल क्वालिफाइड टीम को फॉलो कर सकते हैं। They are marvellous, tremendous, spectacular. Okay, चलिए तो आज मैं आपको बताने वाली हूं Pest Resistant Plant का development by RNA interference. Clear है बच्चों? तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में बीटी कॉटन के बारे में पढ़ा, ठीक है। उसके बाद मैंने कैस्टर ऑयल के बारे में आपको ब्रेसिका ल्यूपस के बारे में, न्यूपस नोपस के बारे में बताया, जिसमें हिरुडीन जो है हमने सिंथेसाइज किया। तो हमने लास्ट क्लास में कुछ एग्रीकल्चर का यूज किया, एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी का यूज किया इन the BT cotton. और आज मैं आपको बताने वाली हूं कि एक Pest Resistant Plant, बच्चों ध्यान से सुनिएगा, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि हम एक Pest Resistant Plant जो है वो RNA interference से कैसे बना सकते हैं। मजेदार चीज है, बस ध्यान से सुनना। पेस्ट रेजिस्टेंट समझ में आया कि भैया खेत हैं तो कीड़े मकोड़े तो लगने हैं, अब इन कीड़े मकोड़े से खेती को बचाना है कि नहीं बचाना है। बीटी कॉटन बनाया था कि नहीं बनाया था, उसमें कौन सा जीन डाला था, क्राई जीन डाला था कि नहीं डाला था आपने, बोलिए बोलिए बोलिए, डाला था कि नहीं डाला था। फिर वो क्राई जीन जो है किसके अंदर एक्टिवेट हुआ था, आपके इंसेक्ट के अंदर एक्टिवेट हुआ था। कहां पर एक्टिवेट हुआ था, मिडगट में एक्टिवेट हुआ था। मिडगट का पीएच कैसा था, एल्कलाइन पीएच था। बैक्टीरिया के अंदर ये क्राई जीन क्यों नहीं एक्टिवेट होता, क्योंकि वहां का पीएच एल्कलाइन नहीं होता। जैसे ही ये इंसेक्ट के मिडगट में पहुंचेगा, मिडगट का पीएच हो जाएगा एल्कलाइन और ये क्राई जीन एक्टिवेट हो जाएगा और ये क्राई जीन जो है ये मिडगट से पूरा छेद कर देगा, छेद से आपकी इंटेस्टाइन स्वेल और बस्ट जाएगी और इंसेक्ट मर जाएगा। तो इस तरीके से हम पेस्ट रेजिस्टेंट बीटी कॉटन बनाए। पर आज मैं आपको पेस्ट रेजिस्टेंट वैरायटी बताना चाहती हूं बाय the RNA silencing. चलिए देखते हैं क्या है, बहुत मजेदार चीज है। और दूसरी बात, जब भी हम ट्रांसजेनिक, ट्रांसजेनिक प्लांट का मतलब क्या होता है, कोई भी बायोटेक्नोलॉजी वाला प्लांट, तो कोई भी ट्रांसजेनिक प्लांट, बच्चों जी ध्यान से देखिएगा, कोई भी ट्रांसजेनिक प्लांट जो है वो दो मेथड से बनाया जा सकता है। पहला, या तो आप कोई या तो आप कोई जीन ऐड कर रहे हो, इससे भी बनाया जा सकता है, और या तो आप कोई जीन सब्सट्रैक्ट कर रहे हो। क्लियर है? अब भैया कैसे बनाओगे, कोई जीन जो खराब है और उस कोई जीन जो है जिसकी वजह से पेस्ट रेजिस्टिविटी जो है गड़बड़, पेस्ट, पेस्ट रेजिस्टेंट वैरायटी नहीं हो पा रही, उस जीन को निकाल लो, ठीक है। कोई जीन ऐड कर दिए बीटी कॉटन में, आपने क्राई जीन को ऐड किया जिसकी वजह से पेस्ट रेजिस्टिविटी बढ़ी।
सो, आज हम जो है यही पढ़ने वाले हैं कि बेसिकली पेस्ट रेजिस्टेंट वैरायटी कैसे बनती है, हमने लास्ट क्लास में पढ़ा। आज आपको मैं बताऊंगी कि pest resistant variety RNA silencing से कैसे बनती है। इसमें पूरी खेल जो है वो जीन एडिशन का ही है, जीन एडिशन और जीन सब्सट्रैक्शन। चलिए शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले मैं बताऊंगी formation of transgenic plant. कैसे formation of transgenic plant by the gene addition. Gene addition में हमने क्या बताया था, एग्जाम्पल जो हमने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिया था, हम कोई भी ट्रांसजेनिक प्लांट बना सकते हैं बाय द जीन एडिशन, और हमने बीटी कॉटन को बनाया है क्राई जीन एडिशन से। क्लियर है? I don't think so कि ये मुझे बताने की जरूरत है। हम बीटी बैंगन, BT cotton, BT corn, BT rice, BT potato, BT tomato सब ऐसे ही बनाते हैं। क्लियर है? हमने, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कोलियोप्टेरेंस, डायप्टेरेंस, लेपिडोप्टेरेंस को मारने के लिए हम बेसिकली ऐसे resistant variety of cotton, rice, tomato, potato, corn की बनाते हैं। क्लियर है? ये लास्ट क्लास में ये वाली कहानी अपनी डिस्कस हो चुकी थी। आज हम डिस्कस करेंगे क्या? आज हम डिस्कस करेंगे transgenic variety banana by what? By the subtraction and inactivation of the gene. तो आज हमको ये सीखना है, लास्ट क्लास में हमने सीखा कि हम पेस्ट रेजिस्टेंट वैरायटी जीन को ऐड करके कैसे बनाते हैं, जिसमें हमने क्राई जीन को ऐड किया। आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि किसी जीन को इनएक्टिवेट करके आप कैसे एक प्लांट को पेस्ट रेजिस्टेंट बना सकते हैं। और इसके लिए सबसे बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त एग्जाम्पल जो है वो है, एग्जाम्पल तो बहुत सारे हैं, ठीक है, पर इसमें हमको टोबैको प्लांट का जो है एग्जाम्पल पढ़ना है बच्चों। It is very very important और ये NEET में कई बार सवाल पूछा गया है। अब बहुत सारे लोगों को ना ये समझ ही नहीं आता ये चल क्या रहा है मैम, पर आज आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए अब टोबैको, टोबैको एक ऐसा प्लांट है जो कि मतलब टोबैको जो तंबाकू होता है, तंबाकू हर देश की इकोनॉमी, जैसे मतलब मान लो कि एशियन कंट्रीज की बात करती हूँ, इंडिया की बात करती हूँ मैं, ठीक है, इंडिया में बहुत ज़्यादा तंबाकू का सेवन है, भयंकर वाला। हर कभी स्मोक में तंबाकू ले रहे हैं, पान में तंबाकू ले रहे हैं, ठीक है, और खैनी लोग खा रहे हैं, सुपारी में लोग खा रहे हैं, तो तंबाकू का सेवन जो है बहुत ज़्यादा है। और तंबाकू की जो खेती होती है बहुत लार्ज स्केल में की जाती है। तंबाकू से इंडियन इकोनॉमी को बहुत फ़ायदा मिलता है। पर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर एक इंसेक्ट होता है, ठीक है, एक होता है इंसेक्ट, इंसेक्ट का नाम है मिलॉइडिगाइनी इनकॉग्निटा, ठीक है। मिलॉइडिगाइनी इनकॉग्निटा का नाम ऐसे याद रख लेना जैसे खुद का नाम याद रहता है। क्लियर है? तो जैसे खुद का नाम है my name myself Shipra Tiwari, तो प्लीज रिमेंबर दिस मिलाइडो मेलिडोगाइनी इनकॉग्निटा, ठीक है। मिलॉइडिगाइनी इनकॉग्निटा ये एक ऐसा इंसेक्ट है जो, ये देखो, this is Meloidogyne incognita, जो कि टोबैको की रूट में घुसकर टोबैको की ऐसी कम तैसी कर देता है, टोबैको को इन्फेक्शियस, इन्फेक्शियस बना देता है और टोबैको का पूरी पूरी खेती नष्ट हो जाती है। तो हमें कुछ ऐसे प्रकार के टोबैको जनरेट करने हैं जिससे ये मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटा उस पर एक्ट ना करे। क्लियर हो गई इतनी बात? I don't think so कि इसमें कोई कंफ्यूजन होगा। आइए शुरू करते हैं मैकेनिज्म। करेंगे कैसे हम, कैसे आ, बात करें कि हमें जो है एक ऐसा टोबैको बनाना है जिसमें हमें मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटा का इन्फेक्शन नहीं होने देना। चलिए शुरू करते हैं। मिलॉइडी गाइनी, चलिए मैं डायग्राम से ही शुरू कर लेती हूँ। आइए आइए आइए। ये प्रोसेस का नाम है gene silencing. अभी आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। The name of the process is called as gene silencing, ठीक है, gene silencing. चलिए देखते हैं क्या है। सो, हमारे पास एक इंसेक्ट है। Listen to me very carefully so that मैं किस कलर का इंसेक्ट बनाऊं गाइस? मैं इस कलर का इंसेक्ट, ओहो, मैं इस कलर का इंसेक्ट बनाती हूँ। सपोज दैट ये है मेरे पास, no it is not good. Suppose that ये है मेरे पास मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटा, क्लियर है, ये एक इंसेक्ट है। अब होता ये है, ध्यान से समझिएगा, थोड़ा और बड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा ताकि मैं इसको कलरफुल बना लेंगे। चलो कलरफुल बना लेते हैं। चलो, सो, ये है मेरे पास एक इंसेक्ट जिसका नाम है मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटा, ठीक है। लिख दूं क्या? बोलो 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 मैम, आपका आप मानोगे तो हो, नहीं लिखोगे तो हो ही, तो लिख ही डालो, फिर क्यों पूछ रही हो। मी लॉय डी गाइनी इनकॉग्निटा, किसको इन्फेक्शन करता है बच्चों? ये इन्फेक्शन करता है टोबैको की, मतलब पूरी पूरी टोबैको की खेती खराब कर देता है। तो हमको टोबैको से इस इंसेक्ट, टोबैको को इस इंसेक्ट से बचाना है। चलिए अब आइए बच्चों, ध्यान से समझते जाइएगा जो मैं बोल रही हूँ। We have, listen to me very carefully, we have DNA, ठीक है, वी हैव डीएनए। अब आप लोगों को मेरे ख्याल से मैंने इतनी जेनेटिक्स तो पढ़ाई है कि आपको ये पता है कि डीएनए से हमेशा क्या बनता है, एमआरएनए। क्लियर है? इतनी जेनेटिक्स तो अपन ने डिस्कस की है ना बच्चों कि डीएनए से हमेशा क्या बनता है, एमआरएनए। और एमआरएनए से बेटा जी, लल्ला जी, मेरे प्यारे बच्चों जी, आंखों के तारों जी, क्या बनता है, protein. This is the normal procedure. DNA से एमआरएनए बनाना, it is called as transcription, and mRNA से प्रोटीन बनाना, it is called as translation. Clear हो गई इतनी बात? अब बिल्कुल ध्यान से समझना, ये एमआरएनए का मैसेंजर आरएनए, कोई पूछेगा नहीं, कोई गुंडा कान नहीं लाएगा कैसे बनाया, ज्यादा है तो जाओ जेनेटिक्स के चैप्टर्स पढ़ा रखे हैं, जाओ उनको देखो, ठीक है। तो डीएनए से बेटा जी एमआरएनए बनाओ, ये प्रोसेस है ट्रांसक्रिप्शन, और एमआरएनए से प्रोटीन बनाना, this process is translation. Clear है? हर प्रोसीजर में, हर बॉडी में यही मैकेनिज्म चलता है, प्रोटीन बनाना तो यही करेंगे। अब बेटा मुझे इसे मारना है ना, ताकि टोबैको को इन्फेक्शन नहीं हो, ठीक है, मुझे तो इसे मारना है ताकि टोबैको में इन्फेक्शन नहीं हो। अब मैं क्या करूंगी वो ध्यान से सुनिए, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। अब डीएनए में देखिए ध्यान से, डीएनए से हमने एमआरएनए बनाया। अब ये जो एमआरएनए बन रहा है ये है sense RNA, sense mRNA. Sense mRNA का मतलब क्या होता है? दो टाइप के एमआरएनए होते हैं, एक होता है सेंस एमआरएनए और एक होता है एंटी सेंस एमआरएनए। क्लियर है? ध्यान से सुनिए, ये है सेंस एमआरएनए।
अब नॉर्मली हम एक डीएनए से जो है एक एमआरएनए बनाते हैं, ये सेंस आरएनए होता है। सेंस आरएनए मतलब कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए होता है दिस डीएनए, ठीक है। मतलब जैसे कि मान लो ये डीएनए है ना, दिस इज, मान लो ये डीएनए का एक स्ट्रैंड है, तो ये हुआ आपका सेंस। तो इसके फलस्वरूप यहाँ पर जो आरएनए बनाएंगे हम, this is the sense RNA. ये क्या है बच्चों, सेंस आरएनए, क्लियर है। तो नॉर्मली डीएनए से हम एमआरएनए बनाते हैं और उसी को हम सेंस आरएनए कहते हैं। ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। और अगर मान लीजिए इसका एक हमने कॉम्प्लीमेंट्री ऑपोजिट बनाया तो ये होता है एंटी सेंस आरएनए। तो ये यहाँ पर देखो मैंने स्लाइड्स में लिखा भी हुआ है, आपको बिल्कुल क्लियर होगा। देखो डबल कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, चलो चलो, अरे यार इसमें नहीं, रुको, ये देखो मैंने कहीं लिखा भी हुआ है, मुझे याद आ रहा है। ओके नाउ ये जीन है which is called as DNA. DNA से क्या बनता है, मैसेंजर आरएनए। अब इस जीन को उल्टा कर दो, listen to me very carefully. अगर मैं इस जीन को उल्टा कर दूं या ऑपोजिट कर दूं तो इससे जो आरएनए बनेगा वो क्या होगा, एंटी सेंस आरएनए होगा। क्लियर है ना, इतनी बात में कोई कंफ्यूजन तो नहीं। ये डीएनए है, डीएनए का सीक्वेंस है अगर है ए बी सी डी, तो इससे जो आरएनए बनेगा वो है सेंस आरएनए, ठीक है, सेंस आरएनए। और अगर मैं इसको उल्टा कर दूं डी सी बी ए, तो इससे जो आरएनए बनेगा ना बच्चों वो है आपका एंटी सेंस आरएनए। उल्टा कर दोगे, ठीक है, उल्टा कर दोगे सीक्वेंस तो आपका जो है डीएनए और आरएनए जो है उल्टा हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे डीएनए है, ठीक है, डीएनए का एक स्ट्रैंड होता है सेंस स्ट्रैंड, सेंस स्ट्रैंड, ठीक है, और इसी का कॉम्प्लीमेंट्री होता है दूसरा जो कि ऑपोजिट होता है। भाई ए के साथ हमेशा टी बाइंड होता है, जी के साथ हमेशा सी बाइंड होता है, तो इसका जो ऑपोजिट स्ट्रैंड होगा वो हमेशा एंटी सेंस होगा, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे कैसे, मान लो ये है A T G C A, clear, तो ये ऑपोजिट होगा ए के साथ टी, टी के साथ ए, जी के साथ सी, जी, सी के साथ जी और ए के साथ टी, उल्टा हो गया। तो इस उल्टे को हम कहते हैं एंटी सेंस डीएनए, और ये होता है मतलब या एंटी सेंस स्ट्रैंड और ये होता है सेंस स्ट्रैंड। क्लियर, इन दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर हुआ है ना। अब मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि मान लो कि डीएनए से एमआरएनए बना, इसे हम कहते हैं सेंस एमआरएनए बच्चों, और इससे बनता है प्रोटीन। अब मिलानो मेलॉइडी गाइनी के लिए ये protein is very essential, getting my point. ये जो प्रोटीन आप बना रहे हो ना, डीएनए से एमआरएनए बनाया, ठीक है, डीएनए का जो टेम्पलेट होता है उसी से हम क्या बनाते हैं, आपका एमआरएनए बनाते हैं, उससे हमने प्रोटीन बनाया। क्लियर है। नॉर्मली ये protein is very essential for Meloidogyne, और इससे जो है बेसिकली ये प्रोटीन जो बना, दिस दिस डीएनए का ये वाला जो जीन है, this gene is gene of parasitism. ध्यान से सुनिएगा, ये जो जीन है जिससे आप प्रोटीन बना रहे हैं, this gene is gene of parasitism, ठीक है। ये जीन क्या है बच्चों, पैरासिटिज्म का जो है जीन है, जिससे क्या बनता है, एमआरएनए बनता है, और एमआरएनए से क्या बनता है, प्रोटीन बनता है। क्लियर है। ये प्रोटीन बहुत एसेंशियल है इसके पैरासिटिज्म से के लिए। और ये फिर जे आएगा, ये हा हा हा, ओके, थोड़ा मोटा मुंह बनाती हूँ इसका मैं, और ये फिर जाएगा इस तरीके से, ये गया और ये जो है आपका क्या नाम से वो करेगा, जैसे ही ये टोबैको का प्लांट खाएगा और ये अपने जितने भी पैरट्स जैसे ये खाता है ना, टोबैको को इन्फेक्ट करना शुरू करता है मेलॉइडिगाइनी, ये पूरे जो है गंदे गंदे से प्रोटीन उसके अंदर छोड़ देता है और उसे खराब कर देता है। क्लियर है? अब मिलाइडो मिलॉइडिगाइनी जो है ये एक प्रकार का नीमेटोड है, ठीक है, ये एक प्रकार का एक्स हेल एक्स एस के हेलमिन्स, आज मेरे पता नहीं मेरे टंग को क्या हो गया है, ये एक प्रकार का एस के हेलमिन्स है, नीमेटोड है। क्लियर है? अब ये तो हुई मिलॉइडिगाइनी की कहानी कि वो इतना खतरनाक क्यों है, क्योंकि उसके अंदर एक प्रोटीन बनता है और ये प्रोटीन बहुत एसेंशियल है, ये प्रोटीन फलाना जीन से बनता है। तो कुछ भी करके हमें अपने पौधे के अंदर कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा ताकि मिलॉइडिगाइनी की ग्रोथ उसके अंदर नहीं हो। क्लियर है? अब बेटा जी, लल्ला जी, मुन्ना जी, नन्हो जी सुनो, अब आप लो एक टोबैको की सेल, ठीक है, ला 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 ला, अब इसको बताते हैं अपन। तो ये तो खा पी के बैठा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, पर जब ये इन्फेक्ट करेगा तो ये इतना भयंकर जो है, जैसे इसका प्रोटीन सिंथेसाइज होगा ना, ध्यान सुनो, ये इन्फेक्ट कैसे करता है, टोबैको गया, जैसे ही खा लिया, जैसे इसने टोबैको को प्लांट को खाया, अब टोबैको को इन्फेक्ट कर दिया, क्योंकि ये खतरनाक वाला प्रोटीन टोबैको के अंदर फैल गया, तो टोबैको में ट्यूमर टाइप का फैला देता है ये, ठीक है। अब लो एक टोबैको की सेल, ठीक है, आई थिंक दिस इज बहुत बड़ा सेल, ये ये मैं एक ले रही हूँ टोबैको सेल, क्लियर। ये बच्चों मैंने एक ली टोबैको सेल, ठीक है, ये मैंने ले ली एक टोबैको सेल, क्लियर। अब आपको ध्यान से समझना है मेरी बात, ठीक। मिलाइड मिलॉइडिगाइनी, सॉरी मैं, मैं बार बार उसका नाम ही गलत लेती हूँ, ठीक है। अभी मिलॉइडिगाइनी एस्केलमिन्स को मिटाते हैं। अब आपको ये समझना है कि इस मिलॉइडिगाइनी के डीएनए को निकालिए, ठीक है। डीएनए को निकाल कर आप इसको सेपरेट करिए, ठीक है। सबसे पहले डीएनए को सेपरेट करिए, क्लियर है इतनी बात, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं, ठीक। ये डीएनए को आपने सेपरेट कर लिया, दो स्ट्रैंड्स बने, ये है स्ट्रैंड वन, ये है बच्चों स्ट्रैंड वन लल्ला, और ये है आपका स्ट्रैंड टू, क्लियर। अब क्या करेगा तुम लोग, क्या करेगा बच्चों, मेरे बच्चों बताओ तुम क्या करोगे। अब तुम इसे, अब तुम इसे कहाँ भेज दो, अब तुम इसे इन दोनों स्ट्रैंड्स को कहाँ पे भेज दो, टोबैको के अंदर। क्लियर है, बोलो क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। अब ये जो है ये डीएनए के दोनों स्ट्रैंड यहाँ पर पहुंच गए हैं, ठीक, समझ में आ गई बात, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड यहाँ पे पहुंच गए। अब ये वाला जो डीएनए है, ध्यान से समझिएगा, ये वाला जो डीएनए है ये अपना एमआरएनए बनाएगा, ठीक है, ये अपना एमआरएनए बनाएगा, बनाएगा कि नहीं बनाएगा, और ये बनाएगा अपना एमआरएनए। क्लियर हो गई, क्लियर, ये दोनों अपना एमआरएनए बनाएंगे, ठीक। और ये दोनों एमआरएनए जो बने हैं, एक इससे बना और बच्चों एक इससे बना, क्लियर है, ये इससे बने, ठीक। और ये दोनों अब एमआरएनए क्या होंगे, अब यहीं पे बनाना चाहिए था पर जगह नहीं है, मान लो ब्लैक कलर से क्यों बना रही हूं मैं इसे, और ये दोनों एमआरएनए, एक का एमआरएनए ये बना और दूसरे का एमआरएनए ये बना। क्लियर? अब क्योंकि ये डीएनए के कॉम्प्लीमेंट्री है, देखो ये डीएनए इसका कॉम्प्लीमेंट्री है कि नहीं भैया, ये है सेंस डीएनए और ये है आपका एंटी सेंस डीएनए, ठीक है। नॉर्मली एंटी सेंस डीएनए से चीजें बनती, पर यहाँ पर कहानी थोड़ी चेंज है। यहाँ पर ये दोनों डीएनए के स्ट्रैंड कॉम्प्लीमेंट्री है तो एमआरएनए भी तो कॉम्प्लीमेंट्री होगा। अब यहाँ पर आपके पास डबल स्ट्रैंडेड, मतलब बहुत ही एक्सक्लूसिव चीज आ गई। यहाँ पर आपके पास एक डबल स्ट्रैंडेड एमआरएनए बना, यहाँ पर आपके पास क्या बना, एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना। क्लियर है? क्या बना? डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना। समझ में आई बात? ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाकर रखे रहो, किस पे? टोबैको के अंदर। क्या समझा? फिर से समझाती हूँ। ये प्रोटीन जो मिलोइडी गाइनी का है, it is very very essential for the growth of Meloidogyne. Listen to me very carefully. क्या बोला कि नॉर्मली डीएनए से क्या, नॉर्मली क्या हमेशा से यार डीएनए से क्या बनता है, आरएनए, आरएनए से बनता प्रोटीन, ठीक है। तो कोई एक पर्टिकुलर जीन जो उसको टॉक्सिसिटी देता है, जो उसको पैरासाइट बनाता है, उसके लिए एक प्रोटीन रिस्पॉन्सिबल है। तो शरीर में जीन जो है वो आरएनए बनाएगा और आरएनए से प्रोटीन बनेगा। क्लियर है? और ये प्रोटीन जब तक बनता रहेगा, ध्यान से समझना, ये करता क्या, कैसे इन्फेक्ट करता है, ये खाने जाता है टेढ़े टेढ़े टेढ़े, और ये जो है ये प्रोटीन टोबैको के अंदर छोड़ देता है, और ये प्रोटीन जो है अब ये टोबैको को जो है ट्यूमर या ऐसे गांठ जैसे बनाना शुरू करता है, उसको इन्फेक्ट करता है। अब आपने क्या किया, जेनेटिक इंजीनियरिंग से आपने मिलोइडी गाइनी की सेल से ये वाला जीन निकाल लिया, ठीक है। जेनेटिक इंजीनियरिंग पढ़ रखी है हम लोगों ने, आप निकाल सकते हैं। उसके बाद इसके पास ये जो जीन, जीन मतलब डीएनए ना, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को अलग-अलग करिए, जो एक एंटी सेंस है सेंस, किसी भी तरीके से प्लाज्मिड की मदद से आप इसे कहाँ भेज दीजिए। ये हमेशा आप इस यहाँ पे जब भी हमें कोई जीन, कोई जीन, कोई डीएनए भेजना है तो हम क्या, कौन सा प्लाज्मिड यूज करते हैं, टीआई प्लाज्मिड। टीआई प्लाज्मिड के माध्यम से आप इन्हें यहाँ भेज दीजिए। अब इस डीएनए, ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है ना, अरे देखो ना इनको अलग-अलग कर लिया बस आपने, ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, तो ये अपना एमआरएनए बनाएंगे। नॉर्मली डीएनए में क्या होता है, एक ही एमआरएनए बनाता है, पर यहाँ पे दोनों बना रहे हैं, ठीक है। अब क्या होता है, एमआरएनए बनाएंगे तो जब डीएनए कॉम्प्लीमेंट्री तो एमआरएनए भी कॉम्प्लीमेंट्री होगा। अब एमआरएनए यूजुअली कैसा होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड, सिंगल स्ट्रैंडेड, पर यहाँ पर आपने एमआरएनए कैसा बनाया है, डबल स्ट्रैंडेड। क्लियर? अब क्या करना है, अब ये मिलोइडी गाइनी आया, टेढ़ा टेढ़ा टेढ़ा, और इस मिलोइडी गाइनी ने ईट कर लिया किसको, इस सेल को। क्लियर है? अब ये जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है ये कहाँ पहुंचा लल्ला, ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए पहुंचा आपका यहाँ, ये डबल, थोड़ा मोटा बनाऊंगी, ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए पहुंचा इनके पास, ये ला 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 ला, पर मैं क्या डीएनए जैसा क्यों बना देती हूँ यार, आरएनए, सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है, सॉरी सॉरी सॉरी, डीएनए जैसा नहीं बनाना है मुझे एमआरएनए, मैं सब कुछ एक जैसा बना देती हूँ। ये, ये हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया। क्लियर? अब ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बच्चों पहुंचा यहाँ पर, ये देखो ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए पहुंचा यहाँ पर। क्लियर?
ओके, अब मिलॉइड खा लिया उसने टोबैको की सेल को, समझ रहे हो ना, टोबैको की सेल को खा लिया। अब ये जो टोबैको की सेल थी इसके अंदर क्या था, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए था, ठीक है। Double stranded RNA, listen to me very carefully, ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जो आपका मिलॉइडी गाइनी होता है, इसमें कुछ प्रोटीन सिंथेसाइज होते हैं बच्चों, जिन्हें हम कहते हैं डाइसर प्रोटीन, ठीक है। क्या कहते हैं बच्चों इन्हें हम, इन्हें हम कहते हैं डाइसर प्रोटीन। ये डाइसर प्रोटीन इस डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को खचक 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 खचक, ठीक, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को क्या करेंगे, आपका आरएनए बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पर एक आरएनए जो है वो बना हुआ है, ये आरएनए बना हुआ है, क्लियर है। ये डाइसर प्रोटीन जो है इसको टुकड़ों में तोड़ देंगे, क्लियर है। ये डाइसर प्रोटीन इसको टुकड़ों में तोड़ देंगे, स्ट्रैंड्स को सेपरेट कर देंगे। अब जब स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएँगे तो ये एक स्ट्रैंड जो है, क्योंकि इसी का देखो यार जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वो था तो इन्हीं इन्हीं से बना हुआ है ना, तो ये जैसे डाइसर प्रोटीन से ये जो स्ट्रैंड्स है ये अलग हो जाएँगे और ये कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड जो है ये यहाँ से आकर बाइंड हो जाएगा, क्लियर है। अब होगा ये कि ये जो ये आपका जो आरएनए है ये कैसा है, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। कैसा है बच्चों, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से कभी भी प्रोटीन नहीं बन सकता है। एक बार और समझ ले इसको, आइए पहले थ्योरी समझ लेते हैं फिर और समझते हैं। देखो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लो, बिल्कुल भी नहीं। चलो आ जाओ, कैसे करते हैं। सो, हाँ, तो यहाँ पर आपने किया क्या है, पहले एक बार और डायग्राम में आओ। हमने क्या किया है, नॉर्मली हमेशा ये याद रखना बच्चों, हमेशा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से कभी भी प्रोटीन नहीं बनता, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से कभी भी प्रोटीन नहीं बनेगा। और अगर, और अगर वो एसेंशियल प्रोटीन उस इंसेक्ट के अंदर नहीं बनेगा, प्रोटीन नहीं बना तो इंसेक्ट डाई, डाई हो जाएगा, इंसेक्ट मर जाएगा, बोलो इंसेक्ट मर जाएगा। अब नॉर्मली इंसेक्ट कैसा बना रहा, ध्यान से सुनते जाना बच्चों तो सब समझ में आएगा, नहीं सुनोगे तो नहीं समझ में आएगा, ठीक है। अब ये इंसेक्ट नॉर्मली कैसा आरएनए बनाता था, बनाता था, ये नॉर्मल इंसेक्ट जो है ये हमेशा सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाता था। सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए से प्रोटीन बन रहा था, प्रोटीन बन रहा था और इंसेक्ट हमेशा सर्वाइव करता था, कोई टेंशन नहीं, सर्वाइव करता था, कोई टेंशन नहीं। पर डबल स्ट्रैंडेड से कभी प्रोटीन नहीं बन सकता। अब अगर ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है, क्लियर है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है, तो बाहर से अगर आपने इसका कोई भी कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड लाए तो अब ये कैसा बन जाएगा, ये बन जाएगा डबल स्ट्रैंडेड आरएनए और प्रोटीन नहीं बनेगा, इंसेक्ट डाई हो जाएगा। अब बाहर से आप आरएनए, बाहर से आरएनए लाओगे कैसे, बाहर से आरएनए लाओगे कैसे, इसका मैकेनिज्म अभी हमने डिस्कस किया कि आप पहले मिलॉइडी गाइनी का डीएनए निकालो, उसको अलग-अलग करो, फिर उसके बाद दोनों स्ट्रैंड्स को अंदर भेजो, दोनों स्ट्रैंड अपना अपना एमआरएनए बनाएँगे, ये दोनों एमआरएनए कॉम्प्लीमेंट्री होंगे और डबल स्ट्रैंड हो जाएँगे। उसके बाद इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को उसके बाद इस डबल स्टैंडर्ड आरएनए को टोबैको के पास है डबल स्टैंडर्ड आरएनए, अब आया मिलोइडिगानी, यहाँ मैं खाऊंगा ला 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 ला, उसने तुरंत टोबैको के प्लांट को, सेल को खा लिया। जैसे ही टोबैको के सेल को खाया, डबल स्टैंडर्ड आरएनए आया। इसके पास एक डाइसर प्रोटीन होता है, क्या होता है? डाइसर प्रोटीन होता है। ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए को तुरंत सिंगल स्टैंडर्ड किया। सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए जो है भैया जी मेरे, ये इसी का मिलोइडिगानी का ही डीएनए था, तो आरएनए भी इसी का हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो भाई उसी डीएनए से आरएनए बना ना, उसी का आरएनए आया। इसने तुरंत ये देखा कि ओहो हो, ओहो हो, मेरी जाने जहार जो है, जाने बाहर जो है, ये तो एक स्ट्रैंड बना के रखी है, चलो मैं कॉम्प्लीमेंट्री बना लेता हूँ। जैसे ही डबल स्ट्रैंडेड बना आरएनए, प्रोटीन बनना बंद हो जाएगा और ये इंसेक्ट वहीं पर मर जाएगा। क्लियर है? सो बेसिकली हम डबल स्ट्रैंडेड डीएनए किसके अंदर घुसा बना लिए हैं? टोबैको सेल के अंदर। मिलोइडिगानी आया, उसे खाया, डबल स्ट्रैंडेड अंदर आया, डबल स्ट्रैंडेड फिर से सिंगल स्ट्रैंडेड हुआ, सिंगल स्ट्रैंडेड ने अपना कॉम्प्लीमेंट्री जो उसके अंदर बन रहा था नॉर्मल प्रोसेस हमारे ने उसको ढूंढ लिया, उसे डबल स्ट्रैंडेड बनाया, अब प्रोटीन की सिंथेसिस हो ही नहीं सकती। तो आपने देखा कि हमने टोबैको के अंदर क्या किया है, हमने टोबैको के अंदर इन डीएनए को इंजेक्ट करके डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना लिया है। डबल स्ट्रैंडेड आरएनए की वजह से, listen to me very carefully, in double stranded RNA की वजह से इसकी बॉडी में कभी भी प्रोटीन का सिंथेसिस नहीं हो सकता। तो ये क्या है बच्चों, बोलो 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 बोलो, ध्यान से सुनना। इसमें आपने आरएनए को बोला तू चुप हो जा, तू अपना काम मत करियो, पर ये जब तक सिंगल स्टैंडर्ड रहेगा मिलोइडिगानी के अंदर ये प्रोटीन बनाता रहेगा। तो हमने इसका मुंह बंद कर दिया, बिच, हमने इसको इसका कॉम्प्लीमेंट्री दे दिया, इसका मुंह बंद हो गया, प्रोटीन नहीं बनेगा। इसलिए इस प्रोसेस को हम कहते हैं gene silencing. क्या कहते हैं हम इसे? Gene silencing. अब होता यह है कि जो एमआरएनए मिलोइडिगानी के अंदर बन रहा है वो है सेंस आरएनए, तो जो उसका कॉम्प्लीमेंट्री होगा वो क्या होगा? एंटी सेंस आरएनए। इसीलिए हम इसे एंटी सेंस, इसीलिए हम इसे एंटी सेंस टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। क्लियर? इसीलिए हम इसे एंटी सेंस टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। समझे क्या बोला मैंने? देखो ध्यान से सुनो, ये जो एमआरएनए सेंस है ना, टेम्पलेट से हमेशा हम सेंस आरएनए बन, बनाते हैं, तो जो इसका कॉम्प्लीमेंट्री जो ये बाहर से टोबैको का बाइंड होगा कि वो कैसा होगा? एंटी सेंस। तो हम क्या दे रहे हैं मिलोइडिगाइनी को? मिलोइडिगाइनी को हम क्या दे रहे हैं? मिलोइडिगाइनी को हम एंटी सेंस आरएनए दे देते हैं, जिससे वो सेंस आरएनए के साथ बाइंड हो जाता है और सेंस आरएनए को बोलता है तू मुंह बंद रखियो नहीं तो तेरी कोई ऐसी तैसी कर देंगे, और सेंस आरएनए अपना काम नहीं कर पाता, प्रोटीन नहीं बन पाता। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, ये इसमें हम एंटी सेंस आरएनए दे दे रहे हैं। एंटी सेंस आरएनए हम जो आरएनए होता है डबल स्टैंडर्ड में आता है, पर उसको हम अलग करेंगे। एंटी सेंस आरएनए जो है वो जाके सेंस आरएनए से बाइंड होगा, उसको ब्लॉक कर देगा, प्रोटीन नहीं बन पाएगा। इसलिए इसे हम कहते हैं gene silencing, क्योंकि हमने इस एमआरएनए को साइलेंट कर दिया है, तू बोलियो मत, तूने जो बोली हो तो तेरी तो मृत्यु तय है। तो इसे हम कहते हैं gene silencing. हमने जीन को साइलेंट किया, जीन को साइलेंट कैसे किया? हमने उसके फंक्शनल एमआरएनए के साथ उसका कॉम्प्लीमेंट्री एमआरएनए जाके बाइंड करवा दिया। कॉम्प्लीमेंट्री एमआरएनए कहाँ से आया? ये आया टोबैको लीफ से आया। तो कोई भी इंसेक्ट जो आपका मिलॉइडी गाइनी, अगर वो टोबैको प्लांट को खाएगा और अगर उस टोबैको प्लांट में वो डबल स्टैंडर्ड आरएनए जो हमने उससे जबरदस्ती बनवा के रखा है अगर उसमें है, तो वो कभी भी इंसेक्ट सर्वाइव नहीं कर पाएगा। This is a very very this is the gene silencing और एंटीसेंस टेक्नोलॉजी। अब आइए इसकी थ्योरी पढ़ लेते हैं। तो हमने देखा जीन इनएक्टिवेट किया आपने, बोलो बोलो बोलो, चलिए okay. So the genotype of plant by either inactivation of gene और नॉकआउट द जीन. तो नॉकआउट कर दिया आपने, चल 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 काम मत करना, ठीक है। इस most successful for inactivating gene is antisense RNA, ठीक है। अगर मुझे किसी भी जीन को मुंह बंद कराना है तो किसी भी तरीके से मुझे इंसेक्ट के अंदर एक एंटीसेंस आरएनए देना है, क्योंकि जो सेंस आरएनए है वो हमेशा क्या बनाता है, जो सेंस आरएनए होता है वो हमेशा प्रोटीन बनाता है। और अगर तुमने जाकर किसी भी तरीके से इंसेक्ट के अंदर एंटीसेंस आरएनए घुसा दिया तो ये डबल स्टैंडर्ड हो जाएगा, डबल स्टैंडर्ड आरएनए प्रोटीन नहीं बना सकता। और एंटीसेंस आरएनए हम कहाँ से दिलवाएंगे? टोबैको प्लांट से। तो कोई मिलॉइडी गाइनी जो टहलता घूमता आ रहा लल्ला ला लल्ला खाऊंगा टोबैको प्लांट को इन्फेक्शन कर दूंगा, जैसे ही डबल स्टैंडर्ड आरएनए घुसा वो सिंगल स्टैंडर्ड हुआ। अब तुरंत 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 जो है वो अपना जो है सेंस स्ट्रैंड को भांप लेगा, डबल स्ट्रैंड करके प्रोटीन बनाना रोक देगा। अब जो <clears throat> टोबैको से हमारा डबल स्टैंडर्ड आरएनए आ रहा है वो कॉम्प्लीमेंट्री क्यों ढूंढ रहा है? क्योंकि हमने मिलॉइडी गाइनी के ही डीएनए को टोबैको प्लांट में डाला है और उसी के डीएनए से जो है हमने क्या बना रखा है, एमआरएनए। तो हमेशा ऑब्वियसली जब उसके ही डीएनए का उसी का एमआरएनए उसी को बॉडी को दोगे तो कॉम्प्लीमेंट्री तो अपना ढूंढ ही देगा ना स्ट्रैंड। चलो आगे बात करते हैं use of antisense RNA in creating pest resistant plant. देखो इस तरीके का ऐसे गांठ बन जाती है टोबैको के रूट्स में, क्लियर है। Several organism attack nearly every food fiber crop grown by invading plant roots, ठीक है। Okay, it feeds on the root cell causing root to grow in large knots, damaging the crop and reducing its yield, ठीक है। तो ये उसके रूट के अंदर घुस जाते हैं और टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करते हैं और जो आपकी रूट है वो गांठें बनाना शुरू कर देती है, ठीक है। It is called as root knot nematode. तो जिसकी वजह से रूट में इन्फेक्शन हो रहा है वो कहलाते हैं रूट नॉट निमेटोड। ये क्या करते हैं, ये आपके टोबैको की जड़ में गांठें प्रोड्यूस कर देते हैं, जो ये इंडिकेट करती है कि इन्फेक्शन हो गया है। क्लियर। अब हमें जिसका बात करनी है वो क्या है, मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटो इनकॉग्निटा। ये एक प्रकार का क्या है, राउंड वॉर्म है, एस्क हेलमिंथ है और इसकी वजह से टोबैको की जो यील्ड है वो बहुत ज़्यादा रिड्यूस हुई है। टोबैको की यील्ड रिड्यूस होने की वजह से बड़ी समस्याएं पैदा होती हैं यार, ठीक है। Most cost effective and sustainable management tactic for preventing such damage कौन सा है ये, rna silencing. ये सबसे ज्यादा जो है सस्टेनेबल है, मतलब लंबे समय तक चलती है ये मेथड, ठीक है। अब ये क्या होता है, ये प्लांट जो होता है बेसिकली ये प्लांट में हम ऐसे कुछ कहानी कर देते हैं कि अगर उसको इंसेक्ट खाएगा तो खुद ही मर जाएगा, ठीक है। Now process of RNA interference, इसको हम RNA interference क्यों कहते हैं? क्योंकि नॉर्मल आरएनए मिलॉइडी गायनी के अंदर जो प्रोटीन बना रहा था, अब हमने उसके काम में इंटरफेयर कर रहे हैं, नहीं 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 तुझे प्रोटीन नहीं बना देंगे, तू इधर जाएगा हम इधर जाएंगे, तू जाएगा इधर हम जाएंगे, तो दोनों इस तरीके से आरएनए को काम ही नहीं करने रहे, तो ये हो गया RNA interference. gene silencing, क्योंकि तू शांत रहना, तू बोलना मत, तू प्रोटीन बना मत बनाना, इसे हम जो है gene silencing भी कहते हैं। आरएनए आई, ठीक है, आरएनए आई का मतलब होता है RNA interference. इस मैकेनिज्म में हम जीन को साइलेंट कर देते हैं, जिसकी वजह से जो रिस्पेक्टिव प्रोटीन है खतरनाक वाला वो नहीं बनता। Mechanism is used for the regulation of specific gene, also applied as a defence against the viruses. ये जनरली हम तब भी यूज करते हैं जब हमें किसी वायरस का प्रोटीन रोकना होता है। तो बेसिकली हम थेरेपीज देते हैं कि हम उसका एंटीसेंस आरएनए दे देते हैं, आरएनए जो है डबल स्टैंडर्ड हुआ वो प्रोटीन बना ही नहीं पाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आपको और बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। तो ये है मिलानो मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निटा, ठीक है। इसने क्या किया बच्चों, इसने इनको नॉर्मल सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए चाहिए प्रोटीन बनाने के लिए, पर हमने क्या किया, हमने इसको डबल स्टैंडर्ड आरएनए दिया। डबल स्टैंडर्ड आरएनए कहाँ से आ रहा है मैम जी, ये हमें पता है, ठीक है। मैम जी ज्यादा स्टाइल मत मारो, ये आ रहा है टोबैको से। डबल स्टैंडर्ड आरएनए को, अच्छा मैंने आपको बोला सिंगल स्टैंडर्ड होगा तो पहले उसको ठीक कर लेना कि उसको पहले कट करेंगे फिर सिंगल स्टैंडर्ड करेंगे। तो डाइसर प्रोटीन से कट करो, कट करने के बाद क्या करो, कट करने के बाद उसे सिंगल स्टैंडर्ड करो, ठीक है। तो पहले डबल स्टैंडर्ड आपने टोबैको से लिया, कैसे बनाया था ये मैंने आपको बताया। टोबैको से लो, उसको कट करो, कट करने के बाद उसको सिंगल स्टैंड करो। सिंगल स्टैंड करोगे तो ये जाके जो आपका एमआरएनए जिससे प्रोटीन बन रहा था उस पर जाके ये इसके टुकड़े बाइंड हो जाएंगे और आपका प्रोटीन नहीं बनेगा और ये वहीं पे मर जाएगा। क्लियर है, हो गया डायग्राम क्लियर? इतना क्या टेंशन था। डबल स्टैंडर्ड आरएनए कहाँ से आया है? टोबैको से। कट करो, कट करने के बाद क्या करना है, सिंगल स्टैंडर्ड करना है। सिंगल स्टैंडर्ड करने के बाद इसे कहाँ बाइंड करना है, फंक्शनल एमआरएनए पर, किसके, मिलॉइडी गाइनी के। और वो जैसी वहां पे जाके बाइंड होगा तो इसको साइलेंट कर देगा, शांत रहना बेटा, प्रोटीन मत बनाना, प्रोटीन नहीं बनेगा। इसीलिए हम इसे gene silencing anti sense technology क्यों कहते हैं, क्योंकि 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 ये जो ये जो आरएनए आ रहा है ये एक्चुअली कैसा है, एंटी सेंस है। कैसा है, एंटी सेंस है, जो सेंस एमआरएनए के ऊपर बाइंड होता है, इसलिए इसे हम एंटी सेंस टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। तो जीन को बेटा जी आपने साइलेंट किया है, क्लियर हो गई बात, ओके। तो आपने क्या कर दिया, जीन को साइलेंट करके बोला शांति से बैठे रहना, कोई गुंडा कान नहीं लाएगा। In this technique the gene is specifically silent. कौन सा जीन साइलेंस करना है, वो जीन जो पैथोजन को, जो उसके, जो आपका इंसेक्ट है उसको जिंदा रखने के लिए इंपॉर्टेंट था। उसके बाद ये जो है हर नॉर्मली हम अपने सेलुलर डिफेंस मैकेनिज्म के लिए भी ये भी करते हैं कि हम उन जीन्स को साइलेंट कर देते हैं जिनसे हमारे बॉडी में इन्फेक्शन होने वाला है, ठीक है। Method involve in the silencing of specific RNA is due to the formation of double standard RNA.
ठीक है, क्यों जीन साइलेंट हुआ? क्योंकि हमने सम, क्यों जीन साइलेंट हुआ? बिकॉज हमने डबल स्टैंडर्ड आरएनए मॉलिक्यूल बना दिया। डबल स्टैंडर्ड आरएनए मॉलिक्यूल कभी भी प्रोटीन नहीं बना सकता। हमने एक सेंस आरएनए के ऊपर अपना एक एंटी सेंस आरएनए जोड़ दिया, डबल स्टैंडर्ड बना, प्रोटीन नहीं बना। ठीक है, समझ में आ गई बात। और इस तरीके से नॉर्मल जो है ट्रांसलेशन जिसे प्रोटीन बनना था वो नहीं हो पाई। क्लियर है? Source of this complementary RNA, ठीक है, ये हमको ये पता होना चाहिए कि ये complementary source of this complementary RNA, ठीक है, ये कहाँ से आया है। तो ये आपको पता है कि टोबैको से आया है। Could be from infection by virus having RNA genome और mobile genetic element that replicate via RNA intermediate. ये ये बता रहा है कि जो हमारे पास आरएनए है उससे आपका इन्फेक्शन होता है। अब हमको ये बात करनी है कि using Agrobacterium vector nematode specific genes were introduced into the host plant. तो हमने ये निमेटोड स्पेसिफिक जीन, ये क्या बोला, ये क्या बोला, ये लाइन क्या बोल रही है, यूजिंग एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर, ठीक है, पहले इसको समझते हैं। Source of this complementary RNA could be form from infection from infection by virus having RNA genome और mobile genetic element that replicate via RNA intermediate. इसका मतलब आपको कुछ नहीं है, बस आरएनए से आरएनए बनाना, ठीक है। आपको अगर मिलॉइडिगाइनी से टोबैको में अपना डीएनए भेजना है तो आप कैसे भेजोगे? प्लाज्मिड से। कौन सा प्लाज्मिड? टीआई प्लाज्मिड, ठीक है। तो देखो ध्यान से क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ बच्चों। तो हमारे पास double stranded RNA, double stranded RNA कहाँ बना है मैम जी? ये तो टोबैको में बना है। इस टोबैको को किसने खाया? इसे इसने खाया और उसके बाद इसकी कहानी खत्म, ठीक है, समझ में आ गई बात। The introduction of DNA was such that it is produce both sense and antisense RNA in the host cell forming double stranded RNA. ये ये बोल रहा है कि जब आप प्लाज्मिड के थ्रू डीएनए भेजते हो तो ये याद रखना कि दोनों भेजना, सेंस भी और एंटी सेंस भी। सेंस और एंटी सेंस भेजोगे तो उसके फलस्वरूप क्या बनेगा? डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनेगा। क्लियर है? जब दो RNA binding complementary to each other form double stranded RNA, ठीक है भैया, सेंस डीएनए से सेंस आरएनए, एंटी सेंस डीएनए से एंटी सेंस आरएनए, दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं तो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन जाएगा। क्लियर है? और इसे फिर कौन खा लेता है? मिलॉइडिगाइनी निमेटोड खा लेता है। और उसके बाद अब शुरू होता है RNA interference. जैसे ही मिलॉइडिगाइनी के अंदर पहुंचा, खच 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 काटा गया, काटा करने के बाद स-, सिंगल स्ट्रैंड किया गया, वो जाके कॉम्प्लीमेंट्री बाइंड हुआ किसके साथ? फंक्शनल आरएनए के साथ, और उसे साइलेंट कर दिया, रेस्ट इन पीस कर दिया, अब प्रोटीन नहीं बनेगा। ठीक है। The consequences was that parasite could not survive in a transgenic host expressing specific interfering RNA. ठीक है, तो ये इसके कंसीक्वेंस क्या हो गए कि आपका पैरासाइट मिलॉइडिगाइनी सर्वाइव नहीं करेगा। The transgenic plant therefore got itself protected from the parasite. और इस तरीके से जो आपका, जैसे मान लो कि उस एरिया में सपोज that, ध्यान से सुनना, जैसे कि मान लो कि उस एरिया में सपोज that कि पाँच हजार, अ, क्या रहते हैं, पाँच हजार मिलॉइडिगानी रहते हैं। अब ये मिलॉइडिगानी पूरी पूरी टोबैको की पॉपुलेशन को ही खराब कर देते हैं बच्चों, समझ रहे हो ना बात को, ये पूरी पूरी जो है पॉपुलेशन की ही ऐसी कम तैसी किए जा रहे हैं। तो भैया तुम ऐसा प्लांट क्यों नहीं उगाते टोबैको का जिसके पास क्या है, डबल स्टैंडर्ड आरएनए। और ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए तुमने बनाया कैसे? हमने एक प्लाज्मिड के माध्यम से उस मिलॉइडिगानी के दोनों सेंस और एंटी सेंस डीएनए को प्लाज्मिड के थ्रू टोबैको में घुसा दिया है। अब टोबैको के सेल के अंदर हमने उस एंटी सेंस और सेंस डीएनए से एक डबल स्टैंडर्ड आरएनए मॉलिक्यूल बनाया। अब जैसे ही घूमता फिरता मिलॉइडिगाइनी आएगा, वो उसे खाएगा, आपका डबल स्टैंडर्ड आरएनए उसके अंदर पहुंचेगा। जैसे ही पहुंचेगा इसको काटा जाएगा, काटने के बाद सिंगल स्टैंड किया जाएगा। जैसे सिंगल स्टैंड किया गया, अब वो भैया जी तो ये किसका है डबल स्टैंडर्ड आरएनए, उसी के डीएनए का आरएनए है ना, उसी मिलॉइडिगानी का डीएनए तो आपने टोबैको को दिया था, मिलॉइडिगानी का ही तो डीएनए दिया था, तो इससे वही आरएनए बनेगा। अब ये आरएनए अपना कॉम्प्लीमेंट्री ढूंढेगा, कहाँ है तू, कहाँ है तू, और ये जाके उस फंक्शनल एमआरएनए पे जुड़ जाएगा जो प्रोटीन सर्वाइवल के लिए बना रहा था। प्रोटीन बनेगा ही नहीं, मिलॉइडिगानी मर जाएगा। मैडम टोबैको को कोई इन्फेक्शन होगा? नहीं, टोबैको को तो ये खा जा रहे थे, टोबैको को इसके डीएनए से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से हमने एक ट्रांसजेनिक वैरायटी बनाई by the addition of the DNA. This is called as gene silencing because we silent the gene, we silent the mRNA, ताकि वो प्रोटीन ना बना पाए और हमारा जो, अ, मिलॉइडिगानी है वो मर जाए और हमारी, अब भाई पांच हजार मिलॉइडिगानी तो पांच हजार पत्तियां खत्म हो जाएंगी, पूरा टोबैको थोड़ी खत्म हो जाएगा। क्लियर हो गई इतनी बात। अब ऐसे ही gene silencing का एक बहुत बेहतरीन एग्जांपल है flavour saver tomato. Flavour saver tomato, it is very very important, very very important, ठीक है। देखिए इसे कैलजीन ने डेवलप किया था flavour saver tomato. Flavour saver से याद रखो कैसे कि जहां पर हम फ्लेवर को सेव करते हैं, हम टमाटर को पकने नहीं देते हैं, तो इसलिए हम इसे कहते हैं फ्लेवर सेवर टोमेटो। हमेशा ये याद रखिएगा कि अगर टोमेटो, आपको पता है कि एक पेरिशेबल फ्रूट होता है और आपको पता होना चाहिए कि टोमेटो जो होता है जल्दी से पक जाता है, जल्दी से सड़ जाता है। तो पकने का कारण होता है ये जीन जिसे हम कहते हैं, जिसे हम एंजाइम जिसे हम कहते हैं पॉलीगैलेक्टोयूरिनेज, ठीक है, यूरोनेज, ठीक है, पॉलीगैलेक्टोयूरोनेज जो एंजाइम होता है ये टोमेटो को पकवाता है, ठीक है, समझ में आई बात। अब जिसके में पॉलीगैलेक्टोयूरोनेज, ठीक है, ध्यान से समझिए, चलिए चलिए, flavour saver tomato, flavour saver tomato, ठीक है, फ्लेवर को जहां सेव करना है वो है फ्लेवर सेवर टोमेटो बच्चों, ठीक है, फ्लेवर सेवर टोमेटो, ठीक है। चलिए देखते हैं फ्लेवर सेवर क्या है। आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपका टोमेटो है उसे सॉफ्ट करने में, ध्यान से सुनिएगा, टोमेटो सॉफ्टनिंग कौन करता है? टोमेटो सॉफ्टनिंग के लिए, ठीक है, सॉफ्टनिंग के लिए जीन या एंजाइम जो रिस्पॉन्सिबल है उस एंजाइम का नाम है बेटा बच्चों बीटा गैलेक्टो, गैलेक्टो है ना, या आपका पॉलीगैलेक्टो, ये देखना पड़ेगा, पॉलीगैलेक्टो, ठीक है, बीटा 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 बीटा, ठीक है, चलो बीटा नहीं, मुझे गैलेक्टो यूरिनेज याद आने लग गया था, ठीक है, पॉली गैलेक्टो गैलेक्टो यूरोनेज, ये जो एंजाइम होता है ये टोमेटो सॉफ्टनिंग करवाता है। मोर ये वाला एंजाइम, मोर ये वाला एंजाइम, फास्ट राइपनिंग, क्या हो जाएगी बच्चों, फास्ट राइपनिंग, क्लियर हुई? मोर ये वाला एंजाइम, फास्ट राइपनिंग, क्लियर हो गई इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी, ठीक। अब क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं, हौले हौले जो मेरा दिल गा। अब एक टमाटर बना लेते हैं, ठीक है, ये टमाटर बना लिया है मैंने, ठीक, ओके, ये सेब दिख रहा है पर ये है टमाटर, ठीक है। अब मैं क्या करूं, ठीक है, अब इसके अंदर आप एक क्या इंट्रोड्यूस करो, ध्यान से सुनिएगा, इसके अंदर आप क्या इंट्रोड्यूस करो, इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस, अच्छा ये क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा, इधर देखो मैं कैसे बनाऊं, ये है आपका डीएनए, ये है आपका डीएनए, डीएनए से sense RNA, sense RNA, sense RNA से प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन क्या है यहाँ पर, एंजाइम है। एंजाइम कौन सा है, इसको फुल फॉर्म लिख देती हूँ, पीजी, पॉलीगैलेक्टो यूरिनेज। और ये क्या करता है, राइपनिंग कर रहा था, क्लियर, राइपनिंग, राइप कहाँ लिखे जा रही हूँ, राइपनिंग, ओहो राइपनिंग क्लियर, ओह अरे यार सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है ऐसे लिखती हूँ। शिप्रा मैम की हैंडराइटिंग ना भगवान भी समझ जाए ना तो भगवान ही मालिक है, ठीक है। राइपनिंग हो रही है। अब समझो तुमने इंट्रोड्यूस करना है, फिर से वही रिवीजन है, फ्लेवर सवर टमाटो का हम रिवीजन कर रहे हैं लल्ला, सिर्फ रिवीजन कर रहे हैं। हमने यहाँ पर क्या किया, हमने यहाँ पर क्या किया, डबल स्टैंडर्ड आरएनए भेजा, क्लियर, पहुँच गया डबल स्टैंडर्ड आरएनए, ठीक ठीक। उसके बाद इसे क्लीव किया गया, क्लीव करने के बाद इसे सिंगल स्टैंड किया गया, ठीक। अब ये जो सेंस आरएनए, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, ये यार मैं हमेशा ना तुमको ये ना डबल स्टैंडर्ड आरएनए को हमेशा ऐसा क्यों बनाती हूँ डीएनए जैसे, मैं भूल जाती हूँ बेटा, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ यार, तुम्हारी मैम को माफ करो यार, मैं हमेशा डीएनए जैसा आरएनए क्यों बना देती हूँ यार। तो हमारे पास ये था, ठीक है, बहुत बड़ा आरएनए था। आरएनए को फिर आपने क्या किया बच्चों, क्लीव करना है, छोटू छोटू करना है डाइसर प्रोटीन से, कर दिया, कर दिया। फिर इसको सिंगल स्टैंडर्ड करना है, कर दो सिंगल स्टैंड, कर दो सिंगल स्टैंड। ये कौन सा आरएनए है बच्चों, ये है anti sense RNA, anti sense RNA. Anti sense RNA क्यों है, क्योंकि इसको सेंस से बाइंड होना है। सेंस आरएनए लल्ला कहाँ है, this is the sense RNA. अब ये सेंस आरएनए जो है ये एंटी सेंस से बाइंड हो जाएगा, क्लियर, एंटी सेंस से बाइंड हो गया। अब ये क्या है बच्चों, this is the double stranded RNA. और जैसे ही डबल, देखो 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 ये क्या है बच्चों, this is the, this is the ला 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 ला, this is the double stranded RNA, और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से आपका कोई भी प्रोटीन नहीं बनेगा। क्लियर है? डबल स्ट्रैंडेड आरएनए से नो प्रोटीन, नो प्रोटीन, ठीक, नो एंजाइम, ठीक है, no ripening, no ripening. Clear है? समझ में आया बात? तो हमने यहाँ पर कौन सा जीन को साइलेंट किया, कौन से जीन, जीन को हम इनएक्टिवेट किए? हमने इस एंजाइम पॉलीगैलेक्टोयूरोनेज बनाने वाले एंजाइम को, जीन को सॉरी, साइलेंट किया। कैसे साइलेंट किया? हमने एक एंटी, वो सेंस आरएनए है जो प्रोटीन बना रहा था, उसका हमने बाहर से एक एंटी सेंस आरएनए बना के दिया। मतलब बेसिकली हमने दिया डबल स्टैंडर्ड आरएनए था, वो डबल स्टैंडर्ड आरएनए किसमें कन्वर्ट हुआ? सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए में। ये single stranded RNA anti sense RNA, क्योंकि जिससे प्रोटीन बन रहा है वो सेंस आरएनए, सेंस से एंटी सेंस बाइंड होगा, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बनेगा। अब प्रोटीन की तो कोई सवाल ही नहीं है, तो अब प्रोटीन बनेगा ही नहीं, तो ये पॉलीगैलेक्टोयूरोनेज बने, यूरोनोज बनेगा क्या? नहीं बनेगा। और अगर एंजाइम नहीं बनेगा तो आपका जो टमाटर है उसमें कभी वो पकेगा ही नहीं, वो पकेगा नहीं, कच्चा रहेगा, बहुत समय तक लगेगा, लॉन्ग लॉन्ग ड्यूरेशन वाला रहेगा, बढ़िया उसमें फ्लेवर बने रहेंगे, इसलिए कहते हैं फ्लेवर सेवर टोमेटो। तो ऐसी प्रजातियां ऑफ टमाटर जिसमें आपने डबल स्ट्रैंडेड डाल के उसे बनाया है, समझ रहे हो कैसे डबल स्ट्रैंडेड, मतलब बेसिकली डीएनए डालोगे, डीएनए से डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनेगा, तो डीएनए डालोगे कैसे? टीआई प्लाज्मिड से, प्लाज्मिड से डाल दो, वो डीएनए आर डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना लेगा। जिस भी टमाटर के पास डबल स्ट्रैंडेड आरएनए होगा बच्चों, उसका वो टमाटर पकेगा नहीं जल्दी, and it is a great thing. तो आपने इसमें क्या दिया? आपने जीन को साइलेंट किया, इनएक्टिव किया, ठीक है। कैसे इनएक्टिव किया वो बताया मैंने आपको। टोबैको को मिलॉइडी गाइनी से बचाने के लिए आपने क्या किया? आपने इसके जीन को साइलेंट किया, ठीक है, ताकि तू प्रोटीन मत बनाना, तू मर जा। क्लियर है? तो इस तरीके से हम अपनी पॉपुलेशन को बचा भी सकते हैं। टोमेटो वैरायटी में देखते हैं पॉलीगैलेक्टोयूरिनेज, जो कि टमाटर की सॉफ्टनिंग को प्रमोट करता है, ठीक है। इस एंजाइम के प्रोडक्शन से होता क्या है कि जो आपका टमाटर है वो जल्दी पक जाता है। तो हमें एक ऐसा ट्रांसजेनिक टमाटर बनाना है जिसमें फ्लेवर सेव रहे, ठीक है। इसमें हमें करना क्या है, हमें एंजाइम नहीं बनने देना है जिससे आपका जो है पकेगा नहीं टमाटर, ठीक। किया क्या हमने, नॉर्मल टोमेटो में नॉर्मल एमआरएनए से नॉर्मल प्रोटीन बनेगा आपका पॉलीगैलेक्टोयूरिनेज, टमाटर पकेगा। ट्रांसजेनिक टमाटर में आपने क्या किया है, आपने सेंस एमआरएनए से किसको बाइंड करा दिया, एंटी सेंस एमआरएनए को, और एंटी सेंस एमआरएनए जैसे ही बाइंड होगा डबल स्टैंडर्ड आरएनए प्रोटीन बनाएगा नहीं, आपका पॉलीगैलेक्टोयूरिनेज बनाएगा नहीं, तो टमाटर पकेगा क्या यार, सीधी बात है। डन हो गई इतनी बात, ठीक है। So fruit remain fresh for a longer period, it retains the flavour, has superior taste and higher quality of the total soluble soluble solids. इसके लिए जब हम डीएनए को डालते हैं, ठीक है, जब हम डीएनए को डालते हैं, ठीक है, डीएनए को हम डालते हैं तो हम डीएनए डालने के लिए कौन सा प्लाज्मिड यूज करेंगे, टीआई प्लाज्मिड। सीधे याद रखिएगा, स्टेम के सेगमेंट में घुसा देते हैं और ये टीआई प्लाज्मिड डीएनए को हर टमाटो में ले जाता है। उससे क्या बनाते हैं हम, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, जो कि साइलेंट कर देता है कौन से एंजाइम के जीन को, पॉलीगैलेक्टोयूरिनोज के, ठीक है। क्लियर है?
नाउ आइए NCERT को रीड करते हैं। Pest resistant plant, come on come on everybody, ध्यान से देखिए। Several nematode parasite a wide variety of plant and animal including human beings, ठीक है। नीमेटोड तो होते ही है पापी यार, सबको इन्फेक्शन करते हैं, ठीक है। एक नीमेटोड है मिलॉइडिगाइनी इनकॉग्निशा, ठीक है, इन्फेक्ट किसको करता है? टोबैको की रूट को, और टोबैको की ग्रेट रिडक्शन होती है। तो जो आप हंसते रहिए लाल दांत वाले, तो अगर ये इन्फेक्शन हो जाए तो टोबैको होगा नहीं। A novel strategy was adopted to prevent this infestation, which was based on the process of RNA interference. ठीक है, कैसे रोकेंगे इसको? RNA interference से। It takes place in all eukaryotic organism. इसको हम जैसे मान लो कोई हमारे अंदर वायरस घुस गया, अब वायरस से हमारा वायरल प्रोटीन बनता है और हम मर रहे हैं, तो बेटा वायरस के जीन को ही साइलेंट कर दो ना, तो हम नॉर्मल डिफेंस मैकेनिज्म के लिए भी ये प्रोसीजर इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर है? This method involve the silencing of specific mRNA, क्योंकि स्पेसिफिक जीन को ही साइलेंट करना है, due to the complementary of double stranded RNA. Double stranded RNA कहां से लिया आपने? टोबैको लीफ से लिया, ठीक है। और ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जो है सिंगल स्ट्रैंड हुआ, फिर ये जाके कॉम्प्लीमेंट्री बाइंड हुआ और इसने उस जीन को साइलेंट कर दिया, and prevent the translation of mRNA, gene को साइलेंट कर दिया, चुप हो जाओ, जिसकी वजह से जो आपका प्रोटीन है वो नहीं बन पाएगा। क्लियर है? Source of the complementary RNA could be formed and infection by the the source of this complementary RNA could be formed and infection by the viruses having RNA genome or mobile genetic element transposons that replicate via RNA intermediate. ये वायरसेस की बात कर रहा है, ठीक है। ये बोल रहा है कि कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए जो होता है वो हमेशा हमें कहाँ से मिल जाता है? वायरस से मिल जाता है, ठीक है। वायरस में क्या होता है? आरएनए जीनोम होता है, जिसकी वजह से हमें इन्फेक्शन होता है। यूजिंग एग्रोबैक्टीरियल वेक्टर को अगर हम हमेशा प्लांट के लिए हम टीआई प्लाज्मिड यूज करते हैं, ठीक है। इसमें हमने क्या करना है? डीएनए डालना है। डीएनए डाल के इसको कहाँ डालना है आपका, कहाँ डालना है बोलो? इसको डालना है टोबैको में। टोबैको में उस दो डीएनए से सेंस और एंटी सेंस डीएनए से क्या बनेगा आपके? बनेंगे दोनों दो आरएनए, सेंस और एंटी सेंस। उसके बाद ये क्या हो जाएंगे? कॉम्प्लीमेंट्री है, और ये बना लेंगे डबल स्टैंडर्ड। अब हर टोबैको के पास क्या है? डबल स्टैंडर्ड आरएनए है, ठीक है। एंड दस इनिशिएटेड आरएनए आई, मतलब आपका इंटरफेरेंस, ठीक है। एंड दस साइलेंस दस, अब ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए जो है इसको हम आरएनए आई कहते हैं, और ये साइलेंस करेगा specific protein into the nematode. The consequences was that parasite could not survive in a transgenic host, ठीक है। अब ये पैरासाइट जो है, अगर हम बोलें जैसे ये खाएगा, होस्ट कौन है यहाँ पे भैया यार, टोबैको, उसको खाएगा वो मर जाएगा। क्लियर है ये बात आपको, ठीक है। ये देखो किस तरीके से इन्फेक्शन हुआ, लुक एट दिस, ठीक है, ओके। चलिए नाउ, अच्छा ये यहाँ पर देखो कोई इन्फेक्शन नहीं हो रहा है, पर लुक एट दिस टिपिकल यहाँ पर कैसे इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, आज हमने क्या सीखा? आज हमने सीखा बायोटेक्नोलॉजी का यूज इन द एग्रीकल्चर. और आज मैंने आपको बताया कि कई बार जीन को ऐड करने से हम पेस्ट रेजिस्टेंट वैरायटी बनाते हैं, जैसे बीटी कॉटन। कई बार हम जीन को साइलेंट करने से भी जो है पेस्ट रेजिस्टेंट वैरायटी बनाते हैं।
साइलेंट करने के लिए कुछ नहीं करना है, हमें डबल स्टैंडर्ड आरएनए को जो है कहाँ भेज देना है, किसी भी ऐसी जगह पे जिसका जीन आपको शांत करना है। डबल स्टैंडर्ड आरएनए आप बनाते कैसे हैं? आपने मिलॉइडी गानी के केस में डबल स्टैंडर्ड आरएनए आपने टोबैको के अंदर बनाया था, टोबैको लीफ के अंदर। जैसे ही टोबैको लीफ को मिलॉइडी गानी खाता है, डबल स्टैंडर्ड आरएनए आया, सिंगल हुआ, जाकर मेन वाले एमआरएनए से बाइंड हुआ, उस पर प्रोटीन बनाना ही रोक दिया, तो वो मर गया। तो इस तरीके से हमने सीखा कि सिर्फ एडिशन सब्सट्रैक्शन की जगह इनएक्टिवेशन भी कर सकते हैं जीन का, तू शांत रहे, तू प्रोटीन मत बनाइयो। तो इस तरीके से हम अपने टमाटर को कड़क बना सकते हैं, राइपनिंग रोक सकते हैं, ओवर राइपनिंग रोक सकते हैं, फलों को जल्दी गिरने से रोक सकते हैं, हम बहुत कुछ कर सकते हैं। और इस तरीके से हम अपने प्लांट को इन्फेक्शन से भी बचा सकते हैं। तो ये है role of biotechnology in the agriculture. Next class में हम बात करेंगे कि आपकी बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक्चुअली आपकी मेडिकल इंडस्ट्री में कैसा है, मतलब क्या इस्तेमाल करते हैं आप मेडिकल में, वो हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। ऐसे ही मेरे प्यारे सुंदर जो है नटखट लेक्चर चाहते हो, class 12th में जाओ, मेरी फोटो पे क्लिक करो, सारे चैप्टर की प्लेलिस्ट बनी है बेटा, जाओ देखो, इंजॉय करो, सबको बताओ कि आओ और पढ़ते जाओ। बेस्ट कंसेप्ट लर्न करना है तो मेरे साथ पढ़िए और वीडियोस देखते रहिए। See you in the next amazing session मेरे प्यारे बच्चों, तब तक thank you so much and bye bye.